बिहार के वालमे की नगर में बीफ्टा के विस्तार के लिए की गई बैठक मकर सक्रांति के सुब आउशर पर बिहार के पश्मी चंपानन का स्वर्ग कहे जाने वाला बालमे की नगर के रानी के स्थाउक गोल्चौक बालमे की नगर में बंशियूट इंटरनेशनल फिल्म औ कुमार पाठक एवामुन के बड़े भाई बजंद्र पाठक ने संयुक्त रूप से पौधार उपन किया श्री पाठक ने बताया कि परतेक विक्ति को अपने सीवन में कम से कम एक पौधार निश्चित लगाना चाहिए पैग्यानिक तिरिष्टी कोंड से पौधार लगाने स प्रयावरन स्वच रहता है तथा प्रकृति संतुलित रहती है बजंद्र पाठक ने बताया कि पेण पौधों से हमें स्वच्छ वायू फल छाया इत्यादी मिलता है इसलिए हमें पौधा लगाना चाहिए तथा अपने परिवार के सदस्यों की भाती उसकी देखवाल करन पेण पौधा हर व्यक्ति के जीवन में खुसाली लाता है पेण जो है जदी फलदार है तो फल देता है जदी फलदार नहीं है तभी अपने च्छाय से किसी को अलग नहीं हटाता है इसलिए पेण जो है लगाना बहुत ही आवस्यक है यह हम लोगे रिशी महरसी भी बताए है कि हमेशा पेण लगाना उसकी रक्षा करना और उससे फल प्राप्त करना यह उन्हों के द्वरा ही बताया गया है आज के आधनिक जुग में पर्यावरन जो है बहुत ही दुशित हो रहा है जिसे पोधा लगाना बहुत ही आवस्यक है जो हमारे जीवन में उपयोगी है उसका प्रदूसर हमारे जीवन में जो आता है बहुत दूर हो जाएगा इसलिए प्योड पोधा लगाना बहुत ही जरूरी है जदि फलदार पोधा है तो सबसे उत्तम है नहीं फलदार है तो भी बहुत उत्तम है और आर्थिक दिरिश्टी से भी जदि हम प्योड पोधा लगाते हैं तो भी से में जो है वह हमारे बाल बचों के लिए भी बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है